स्मार्ट वाच इसका टावर बन गया है और ये सारी चीज़े मुझे अगले कुछ दिनों में रिव्यू करनी है तो इतना जादा टाइम होता नहीं है हर चीज को रिव्यू करने के लिए तो एक बार इसको मैं साइड में करता हूँ आज की वीडियो जो है वो है यहाँ पर नॉइस के नए नेक बेंड जिनका नाम है नॉइस फ्लेयर एकसल यह जो नेक बेंड है वाई मैं इसको पिछले दो तीन दिन से यूज कर रहा हूँ और सारी सीज़े बता हूँगा कि यह जो नेक बेंड है आपको क्यो खरिदने चाह कर रहा हूँ तो जल्दी से वाला जो ब्लू इसको अंबॉक्स कर लेते हैं और एक और चीज मैंने यहाँ पर नोटिस करिए कि इस बार यह जो नेक बेंड है यहाँ पर यह डिजाइन एंड मैनुफेक्चर इन इंडिया है तो यह अच्छी बात है और बॉक्स ओपन करते ह जैसा आप दिख सकते हो जो नेक बेंड है कुछ इस तरह से पैकेजिंग में आते हैं यह ंग्सी ब्लू चलर में तो यहां पर आपको तुछ इस तरह से ब्लू अलिलेगा उसके यहां ब्रॉट रॉड्स एंड इॉसर मैनुट है साथ में आपको यहां पर कुछ और एयर ट कर देखने को मिलता है और जो silicon है वो यहाँ पर काफी soft है तो neck र-on बहुत ही सही रहता है काफी देज़ दक आप इसको यूज कर सकते हो लेकिन यहाँ पर अगर मैं build quality की बात करूँ तो build quality जो आपको यहाँ पर मिलती है वह यहाँ पर आपको यहां पर आपको किसी तरह कोई देखने को नहीं मिलता है क्योंकि जो इसके वायर में देखने को मिलेंगे तो यहां पर एक यहां पर यहां इसको ब्लूदय आपक ऑन पर आपको नोट तो एपक हो से खुएट कर घ्रम क्रोंबाइब यहां पर इसको यहां पर आप करते हैं। किसी तरह को कोई उशु नहीं आता लेकिन यहां पर प्ले पॉस वाली फंक्शनलिटी नहीं में यहां पर इसे लगाओ पॉस जाता है वह नहीं होगा सिर्फ यह ओन उफ करता है पर आ जाता है और यह जितना अमर्जी कोद लो बाकि इस नेक बेंड को चार्ज करने के लिए और आपको इसके जो control module में आपको यहाँ पर USB-C charging port दिया हुआ है जिसके मदद से आप इसको चार्ज कर सकते हो और यह जो neckband है यहाँ पर इंस्टा चार्ज यानि की fast charging support करता है तो इसको अगर आप 10 मिनट चार्ज करते हो तो यहाँ पर करीब आपको 10 गंटे का playback time मिलेगा बट overall battery की बात करें तो जो company का claim है कि एक बर इन neckband को अगर आप चार्ज करते हो तो आपको यहाँ पर 80 गंटे का playback time मिलता है जो कि बहुत ही अच्छा गासा है और मैं इस neckband को फुल चार्ज करके पिछले तीन चार दिन से यूज कर रहा हूं और इसका जो battery percentage है इस time पर वो है 60% तो मुझे लगता है कि यहाँ पर जो 80 गंटे का playback time है अगर आपको 50 गंटे मिलता है 60 गंटे मिलता तो भी बहुत जादा है और मुझे लगता है कि यहाँ पर बैटरी बैकप है यह जो इसका main advantage रहेगा इस neckband का बाकि इस neckband में आपको IPX5 की rating मिलती है तो यानि यह जो water resistant रहेंगे यह waterproof नहीं होंगे और इन neckband में आपको Bluetooth का version है वो मिलता है 5.2 जो कि मैं बात करते हैं इन neckband की sound quality के बारे में तो इन neckband में आपको यहाँ पर 10 mm का drivers देखने को मिलता है और यहाँ पर अगर sound quality की बात करो तो मैं बूलो है कि यहाँ पर sound quality है काफी balance sound quality है बहुत जादा अगर आप बूमी, bassy music सुनना पसंद करते हो तो यहाँ पर जो bass का level है वो यहाँ पर इतना जादा आपको सुनने को नहीं मिलेगा बट vocals काफी clear है, instrument separation भी यहाँ पर काफी अच्छा कास है लेकिन अगर आप बहुत जादा high volume पर music वगारा सुनते हो तो यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत distortion सुनने को मिलेगा और जो लोग gaming वगारा करते हो तो इसमें आपको किसी तरह का कोई dedicated gaming mode नहीं देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत लाग देखने को मिलेगा अगर आप PUBG यासी Call of Duty वगारा गेम खेलते हो लेकिन अगर आप इस पर वीडियो वगारा देखते हो तो वहाँ पर किसी तरह का कोई भी noticeable lag नहीं है और उसके लाब आपको किसी तरह का कोई लेना चाहते हो तो य तो यह है Noise Flare XL के microphone से यहाँ पर जो माइक है इसके जो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके जो मॉड्यूल में रहता है control मॉड्यूल में और इसको आप से अपने मूग के पास भी रख सकते हो लेकिन माइक की क्वालिटी में कि यहाँ पर काफी से इसमें जो इसके box पे लिख तो यह है Noise Flare XL और जैसे मैं बोला इसका प्राइज है I think 1500 रुपे और 1500 रुपे में यहाँ पर आपको काफी अच्छे-खासे comfortable neckband देखने को मिलते हैं यहाँ पर काफी soft इसका जो neckband है earbuds का जो comfort level है वो भी मुझे काफी सही लगा यहाँ पर अगर आपको hook वगएरा यूज करना है तो आप अपने कानों के साब से hook वगएरा चूज करो इसके box में अलग अलग बहुत सारे hook दिये हैं तो build quality और comfort wise यहाँ पर काफी सही है लेकिन इसके लाबाब यहाँ पर जैसमे काफी सही है लेकिन जैसे माता है इसके जो sound quality है वो उन लोग को काफी पसंद आएगी जो balance sound सुनना पसंद करते हो भूमी और bassy music सनने वाले को यहाँ पर sound quality इतनी जादा पसंद आएगी लेकिन जो mid or high frequencies में यहाँ पर clarity है वो बहुत सही है उसके लाबाब यहाँ पर आपको बहुत सारे जो neckbands अब अच्छे-च्छे मिलने लग गए है बट यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर आपको एक अच्छी घासी बैटरी वाला जो neckband चाहिए तो definitely आप यह जो noise flare xl इसकी तरफ जा सकते हो और अगर आपको इसको खरिदना होगा तो मैंने इसका लिंक है नि कर दो एंचे यह जो कर दो आपको एंचे लगता है delicious